राम राम गाइस, स्वागत है आपका एक नए ब्लॉग में। तो ब्लॉग शुरू करते हैं। सुबह के लगभग दस बज चुके हैं और मैं जा रही हूँ कुछ काम करने के लिए, तो आपके साथ भी शेयर करेंगे। और चलो फिर लेट्स गो चलते हैं। सूरज बिल्कुल फेस पे पड़ रहा है गाइस, बहुत तेज़ धूप लगी आज। काफ़ी अच्छा मौसम है, देख सकते हैं आप। मैं जा रही हूँ अपनी पशुशाला की ओर। सुबह सुबह भागम भाग भागम भाग, इतने ज़्यादा काम होता पूछो मत। तो लो जी आ गए आ गए हम अपनी पशुशाला में। ये है हमारी पशुशाला। तो गाइस जी आप हम जा रहे हैं, आप देख सकते हैं पीछे कितनी अच्छी धूप है और ये देखो पेड़ ही पेड़ है। ऐसा ऐसा एरिया होता है हमारे तरफ। ये देखिए, ये देखिए हमारे एरिया में ऐसा है ना कि कहीं पे घूमने की जरूरत नहीं, जैसे आप काम करते रहते हो ना उस हिसाब से आपकी जो है एक्सरसाइज भी साथ में हो जाती है। कहीं आपको घूमने की जाने की जरूरत नहीं होती है सुबह सुबह। जो काम करते हैं ना लोग उनकी एक्सरसाइज तो वैसे ही हो जाती है सुबह सुबह। तीन चार किलोमीटर तो मैं वैसे ही चल लेती हूँ पूरे दिन में। जो बंदा काम करता है ना वो वैसे फिट रहता है। कई लोग ना आलस करते हैं काम करने में ना, पर वो अपने शरीर को नुकसान है उससे। काम करना कोई बुरी बात नहीं, काम करना एक बहुत अच्छी बात है। अपने आप को फिट रखने के लिए काम करना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए गाइस जा रहे हैं हम, कल भी गए थे आज भी जा रहे हैं। कर्म करते रहना इंसान का फर्ज होता है और फल देना भगवान की इच्छा। सारा दिन काम करते रहते हैं उसका फल भगवान हमें देता ही देता है, ऐसी बात नहीं होती है। ये देखिए व्यू, ये देखिए कितने अच्छे खेत हैं यहाँ पे। और यहाँ पे ना कोई पोल्यूशन है ना कोई गाड़ियों, कुछ नहीं है यहाँ पे। इतना अच्छा एटमॉस्फेयर है ना, बिल्कुल शांत और बिल्कुल ही कूल। काफ़ी अच्छी यहाँ पर एनर्जी आदमी को मिल जाती है, अगर आए तो वैसे ही आ जाए तो भी। पेड़ पौधे यहाँ पे बहुत ज़्यादा है और कोई ना शोर शराबा, बिल्कुल एकांत जगह है। ये देखिए ऊंचे ऊंचे पहाड़, वो देखो सामने टावर लगा है। वे भी एक गाँव है, यहाँ भी जाते हैं हम। जो शादी शुदी, शादी या ब्याह हो, कुछ मतलब होता है ना, कुछ फ़ंक्शन जैसे तो यहाँ भी हमें बुलाते हैं तो हम जाते हैं यहाँ पे भी। इतने दूर दूर होता है। पर अब तो सड़कें निकल गई है, अब तो कोई जाने की दिक्कत नहीं है। आँगन तक ही सड़क जैसे पहुँच जाती है कई लोगों के घर में। ये देखिए, यहाँ घास काटते हैं कितने बड़े बड़े घास के रुट्टे हैं, रुट्टे हमारे यहाँ खड़ेतर बोलते हैं। अपनी अपनी इलाके की अपनी अपनी भाषा होती है। ये देखिए, किसने लकड़ियाँ काट के रखी है। ये देखो, यहाँ से अगर मैं व्यू दिखाऊँ ना आपको गाइस तो अल्टीमेट व्यू है। देखो, मैं भी वो दिखाती हूँ आपको, देखो ना। ये देखो, ये जो पार है ना, ये जो रास्ता गया ऊपर, वो पार, पहाड़ पे, यहाँ से हम घास लाते थे दो तीन साल पहले। अब हमने छोड़ दिया घास, देखो वहाँ से, यहाँ देखो, ये नीचे दरिया है, देखो खड्ड बहती है हमारी। यहाँ भी ले जाएँगे कभी आपको, टाइम लगा तो कुछ हमें काम में हो तो ले जाएँगे आपको। ये देखो देखो पहाड़, अल्टीमेट व्यू, कितना अच्छा लग रहा है देखो। सुबह सुबह की धूप पड़ रही है और देखो कितना अच्छा व्यू आ रहा है। ये देखो, ये देखिए गाइस एक और पहाड़ ऊपर तक घास का घास का एक ये भी एक रुट्टा है, यहाँ भी घास होता है, काट लिया लोगों ने अब। ये देखिए वो पीछे बर्फ देखो, वो देखो वो बर्फ है। यहाँ से आती है हवाएँ तेज ठंडी और फिर होती है बहुत ज़्यादा ठंड यहाँ पर। चलो गाइस उतनी देर में आपको एक गाना सुना देती हूँ। डूगी डूगी नदिया बड़ी तेज धारा हो, ओ अड़िया पतना दिया तरुआ, बेड़ी मेरी पार लाई दे। अम्मा भी मैं छड़ी दीते, बापू भी मैं छड़िया, ओ हो अड़िया छड्डी दीते, हो अड़िया छड्डी दीते, नेड़ पड़ेस हो। डूगी डूगी नदिया बड़ी तेज धारा हो। ओ, ओ अड़िया पतना दिया तरुआ। ओ बेड़ी मेरी पार लाई दे। तो एक था, ये था एक हिमाचली सॉन्ग जो मैंने आपके सामने गाया। मुझे और भी और भी ज़्यादा गाने आते हैं, लेकिन धीरे धीरे ब्लॉग्स में आपके साथ शेयर करेंगे। भजन से लेकर के, पहाड़ी गीतों से लेकर के, दूसरे कई गाने दूसरे भी मुझे आते हैं तो वो मैं आपके साथ धीरे धीरे ब्लॉग्स में शेयर करूँगी। प्लीज़ मेरे ब्लॉग्स को स्किप मत किया कीजिए गाइज़, मेरे ब्लॉग को पूरा देखे कीजिए, तभी वीडियो का जो है मतलब वीडियो अगर कोई देखे बंदा तो उसका टाइम जो है नोट होता है पीछे तो मेरी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, बड़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं हम। तो मतलब जो भी दिखाते हैं उसको देख लीजिए देख लीजिए, देख लिया कीजिए, बोलने में दिक्कत है, देख ली, लिया कीजिए और स्किप मत किए कीजिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, शेयर करना और लाइक भी किया करो गाइस, इससे थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ता है बंदे में कि हाँ हमें भी लाइक किया जाता है, हमें हमें भी मतलब लोग पसंद करते हैं। इसके लिए मतलब आप लाइक भी किया करो, जितने व्यूअर देखते हैं वो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक भी किया करो। चलो आगे ब्लॉग में बने रहिए, तो कुछ और आपके साथ शेयर करेंगे जो भी हम काम करेंगे। तो गाइस घास हम लेके आ गए थे, अब हम आ गए हैं यहाँ पे खेतों में। तो यहाँ खेतों में हम आए हैं तो यहाँ पे हम जो है हरा घास बीज है उसको काटेंगे ना, वो भैंसों के लेके जाएंगे। और थोड़ी सी ना यहाँ पे सरसों थी वो मैंने निकाल ली है, उसको उसका साग बनाएंगे। तो उसके लिए जैसे छांटेंगे ना हम उसको, मैं आपको दिखाती हूँ बैक कैमरे से। तो देखिए दोपहर का वक्त है और हमारे घर आ गए थे मेहमान। ये मेरे माई की साइड यानी कि जहाँ हम रहते थे ना वहाँ पंडोह में, वहाँ पे वहाँ से है ये। तो यहाँ पे इनकी कुछ रिश्तेदारी तो बेचारे ना ये अम्मा काफ़ी अच्छे हैं, मेरे से मिलने के लिए आ गए थे कि हाँ भैया तुम्हारा हाल चाल कैसा है, तुम ठीक हो। फिर मैंने कहा मैं यूट्यूब भी बनाती हूँ तो हेलो। तो गाइस इसी के साथ वीडियो का करती हूँ मैं एंड। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, और चैनल पे अगर गाइस आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। और ब्लॉग कैसा लगा आपको ये बताना ज़रूर। और तब तक के लिए बाय बाय, जय देवभूमि हिमाचल।